आज इस वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे मनाली के पास कुछ ऐसे आउट स्कुर्ट एरियाज में जहां पे आ बारा महीने स्नो इंजॉय कर सकते हैं अगर आप मेज जून की समर वेकेशन में मनाली आने का प्लान कर रहे हैं अपनी फैमिली के साथ तो आप इन एरियाज में आकर के स्नो इंजॉय कर सकते हैं कौन से हैं वो एरिया मनाली के पास वहां तक पहुँचने का क्या तरीका है और क्या वहां पे जाने के लिए किसी पर्मिट की जरुरत होती है यह सारी इंफर्मेशन आज हम इस वीडियो में शेयर करेंगे तो जानने के लिए हमारे वीडियो को पूरा इंग तक देखिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा यह स्नो कैब्र माउंटेंज आपको हमेशा ही दिखाई देंगे मनाली में और इस समय सन्राइज हो रहा है तो माउंटेंज के ऊपर जो स्नो है वो बिल्कुल गोल्डन चमक रही है आज का जो हमारा प्लान है वो है मनाली के आउट सकर्ट एरियाज में विजिट करने का और सुबह सुबह नौ बजे ही रेडी हो करके हम निकल गए हैं मनाली के आउट सकर्ट एरियाज में विजिट करने और आज हम जा रहे हैं मनाली से सुलांग वैली अटल टनल होते हुए हम सिसू तक जाएंगे जहां पे इस समय हमें भरपूर इसनों देखने को मिलेगी मनाली से सिसू तक का ये अपना खुबसूरत सफर आज हम आपके साथ शेर कर रहे हैं इस वीडियो बे तो हमारे वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा सिसू located है मनाली से 40-42 किलो मेटर के डिस्टेंस पे और यहां जाने के लिए सौलंग वैली और अटल टनल से होते वे सिसू तक जाया जाता है और अटर टनल का डिस्टेंस है मनाली से करीब 27 किलोमेटर अगर आप वहाँ जाना चाहते हैं सिसू तो आप मौर्णिंग में 9 बज़े तक बिल्कुल आप निकल जाएए वहाँ जाने के लिए और या फिर आप मनाली से टेक्सी भी हायर कर सकते हैं तो हम तो टेक्सी से जा रहे हैं जो हमारे होटल के टेवल डेक्स से उन्होंने अरेंज करके दिये तो उसी टेक्सी से हम जा रहे हैं सिसू मनाली से 57 km आगे आने के बाद आपको दिखाई देंगी बहुत सारी शॉप्स जहां से आप अपने लिए स्नो सूट और बूट्स भी रैंट पे ले सकते हैं तो वो आप यहीं से ले लीजे पहले ही और आगे आपको शॉप्स की आप्शन थोड़े कमी मिलेंगे तो आप पहल सौलांग वैली है जो मनाली से 12 km के डिस्टेंस पे लोकेटेड है और यहां पे याक राइड होती है और यहां पे आपको हमेशा ही 8-10 याक हमेशा ही यहां देखने को मिलेंगे याक एक ऐसा अनिमल है जिसको देखने के लिए आपको सिर्फ स्नो रीजन में ही आना पड़े और और आगे आए हैं तो हमें यहां पे रोड के दोनों साइड भरपूर स्नो देखने को मिल रही है क्योंकि जैसे जैसे आप अटल टनल की तरफ जाते हैं तो आपका ऑल्टिटूट बढ़ने लगता है आप हाई ऑल्टिटूट पे जाने लगते हैं जिस वज़े से यहां पे भरपूर स्नो आपको देखने को मिलेगी और रास्ता बहुत खुबसूरत है रोड के दोनों साइड ही बहुत ही खुबसूरत इसनो इस समय दिख रही है और यह अटल टनल से पहले का नजारा मैं आपको दिखा रही हूं अगर अटल टनल के शुरू में ही आपको इतनी स्नो देखने को मिल जाए तो समझ जाए कि अटल टनल के एक्जिट पे आपको 100% स्नो देखने को मिलेगी क्योंकि वो एरिया लोकेटिड है 10,000 फीट से भी अबब आल्टिटूड पे तो इस समय आ गई है अटल टनल हम पहुँच चुके अटल टनल के एंटरिंस पे अटल अटल टनल के अंदर ट्रावल करना हमारे लिए बहुत ही प्राउड मोमेंट है क्योंकि इस तरह की जो प्रजेक्ट्स होते हैं वो एक कंट्री को बहुत महनत के बाद और बहुत ही पैसा खर्च करने के बाद बहुत सारे लोगों के एफोर्ट के बाद और एक लंबे अल्टिट्यूट पे लोकेटे टनल भी है कई बर हमने टनल के अंदर कुछ ऐसे भी लोगों को ट्रावल करते वे देखा है जो ओवर एक्साइटमेंट में टनल के अंदर जो है कार के म्यूजिक को लाउड करके डांस करते वे हूटिंग करते वे चलते हैं या रैश चाहूंगी कि प्लीज आप इस तरह की हरकतें न किया करें तो कि ये से आप खुद को मसीबत में कई बार आप अपने साहां वाले लोगों को भी परिशानी में डाल देते हैं उनको भी 274 करते हैं अटर्टनल को पूरा क्रॉस करने में हमें समय लगा है 12-15 मिनट और फिर उसके एग्जिट पॉइंट पे हम पहुँच गए हैं और एग्जिट पॉइंट जो है अटर्टनल का वो खुलता है इसपीती डिस्टिक्ट में यानि कि यह जो एरिया है वो इसपीती डिस्टिक्ट दे रही है, वाइट चादर सी लिप्टी हुई है स्नो की, चारो तरफ, और यह है यहां का फेमस चंदरा ब्रिज, चंदरा ब्रिज चंदरा रिवर के उपर बना हुआ है, और यहां से भी बहुत खुबसूरत नजारा आपको देखने को मिलेगा, अटल टनल का, अटल टनल मे स्नो पॉइंट्स भी है, जहां पे स्नो एक्टिविटीज होती है, रेस्टरांस है, कैफे हैं, यहां पे रश हमेशा रहता है, इस समय काफी रश है यहां पे, और चारो तरफ का व्यू देखिए, कितना खुबसूरत है, चंदरा ब्रिज के पीछे देखिए, कितनी स्नो द लोकेटेड है, और शिसू जाने के लिए चंदरा ब्रिज के पास से लेफ्ट साइड में एक हाईवे जाता है, चंदरा ब्रिज को क्रॉस करके, बस उसी हाईवे से आप शिसू तक पहुंच सकते हैं, जैसे ही हम उस हाईवे पे पहुँचे हैं, तो अटा टनल और शिसू क बीच का जो रास्ता है न वो और भी खुबसूरत है, रोड के दोनों साइट भरपूर इसनों हमें देखने को मिल रही है अब हम पहुँच चुके हैं सिसू, सिसू के स्नू पॉइंट पे इस समय हम हैं और हाइवे के किनारे आपको इस तरह की कार पार्क देख जाएंगी कि अब आप सिसू के स्नू पॉइंट पे पहुफ चुके हैं और अब हम यहाँ से जिप लाइन करते वह स्नो पॉइंट तक जाएंगे, यहाँ पर जो है स्नू पॉइंट तक जाने का केवाल एक मातरो ضिक लाइन ही होती है आप जिप लाइन को करके ही वहां तक पहुंच सकते हैं क्योंकि बीच में एक रिवर को क्रॉस करना होता है और जिप लाइनिंग का चार्जेज है यहां पे 1000 रुपीज पर परसन और बच्चों के यही चार्जेज है और अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो उनके साथ एक क्यूं मेंबर जो है साथ में जाते हैं वो सेफली बच्चों को स्नो पॉइंट तक पहुंचा देते हैं जिप लाइन के एक बहुत ही अडवेंचरस एक्सपिरियंस के बाद हम पहुंच गए हैं सिसू के स्नो पॉइंट पे और यहां का जो नजारा है पहुँचकर बहुत ही अस्मराइजिंग है यहां पे चारो तरफ भरपूर इस स्नो हमें देखने को मिल रही है सिसू लोकिटेड है हिमाचल के स्पिती डिस्ट्रिक्ट में और इसका अल्टिट्यूड है 10,235 फीट अबफ सी लेवल मनाली से इसका डिस्टंस है 40 किलो मिटर और यहां आप अपने वीकल या आप टैक्सी से यहां तक पहुँच सकते हैं और यहां आने के लिए आपको किसी परमिट की ज़रूरत नहीं है मनाली से यहां पहुँचने में हमें 2 घंटे का समय लगा है इस समय दोपेर के 12 बज़ रहे हैं और यहां का टैंपरेचर है 4 डिगरी सेलसियस तो इस बार अपने बच्चों की समर वेकेशन्स में उनको यहां लेकर के आईए आपके बच्चे यहां स्नो में बहुत इंजॉय करेंगे नॉर्थ इंडिया की भीशन गर्मी से बहुत रहत देने वाली जगा है यह और वैसे भी टेरेन चाय कैसा भी हो, कैसा भी लांड्सकेप हो बच्चे हर जगा को अपना प्लेगराउंड बना ही लेते हैं आई होप हमारी सिसु तक की यह जर्णी आपको भी बहुत पसंद आई होगी पसंद आई हो तो लाइक कीजेगा वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा थैंक्स पर वाचिंग बाई